इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
उनचास साल हो गए हैं और इसमें काफ़ी हाथ था इंडिया का। तो मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि क्या वजह है कि हमारी ये फ़ौजी क़यादत और सियासी क़यादत, क्या ये दोनों नाअहल नहीं हैं कि बीसियों आज़ादी की जो तहरीकें हैं इंडिया में चल रही हैं और हमें अब हमें हमें अभी तक उसमें उनको अलग करने में किसी एक तहरीक को भी ना हम सपोर्ट कर सके हैं, बल्कि खालिस्तान का मसला जो काफ़ी ज़ियाउल हक साहब ने छेड़ा था इंडिया को इंगेज रखने के लिए, तो वो मोहतरमा बेनज़ीर हुकूमत की की हुकूमत में उसको जो है वो नुकसान पहुंचाया गया। फिर आगे नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आई, फिर मुशर्रफ साहब की आई, फिर अभी इमरान खान साहब की है। तो क्या वजह है कि हम हम जो है वो उन तहरीकों में शामिल नहीं हो सके और इंडिया को उस तरह का नुकसान नहीं पहुंचा सके जिस तरह सेवेंटी वन में उसने पाकिस्तान को ज़िक्र किया था। तो काइंडली इस बारे में बताएं कि ये क्या ये हमारी फ़ौजी क़यादत नाअहल नहीं है, क्या ये हमारे सियासी लोग नाअहल नहीं हैं कि बीसियों आज़ादी के तहरीकें इंडिया में चलने के बावजूद उनमें से हम किसी एक को भी सपोर्ट नहीं कर सके और इंडिया को नहीं तोड़ सके? इस बारे में आप क्या कहते हैं?
जी बहुत शुक्रिया आपके सवाल का। अच्छा होता कि आप अपना नाम भी बता देते, लेकिन बहरहाल आपका सवाल यही है कि जी पाकिस्तान को तो भारत ने दो लख्त कर दिया, हमें मशरक़ी पाकिस्तान को अलग कर दिया, तो पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत क्यों भारत को नुकसान नहीं पहुंचा सकी? इसका देखिए आसान जवाब तो ये है कि हमारी कभी ख्वाहिश थी नहीं। क़ायद आज़म की जो पॉलिसी शुरू दिन से रही थी वो यही थी कि पीस विद इन और पीस विद आउट। और फिर ये भी बात याद रखिए कि भारत में कुछ ऐसे लोग थे, इवन नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, इन सब लोगों ने, और फिर आरएसएस और दूसरी जो तंजीमें थीं, इन्होंने कभी भी पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। इनका ख़्याल यही था कि पाकिस्तान तो दो तीन माह चार माह की कहानी है और ये वापस भारत से आके मिल जाएंगे। और चूँकि ये भारत अखंड पे बिलीव रखते हैं और भारत माता पे यकीन रखते हैं, तो पाकिस्तान की जो एक क्रिएशन थी, ये जो एक मुआजिज़ा था, ये इनसे बर्दाश्त उस वक्त भी नहीं होता था और अब भी नहीं होता बदकिस्मती के साथ। तो उन्होंने बहरहाल ऐसे इक़दामात करने थे कि पाकिस्तान को आ, उसके टुकड़े करें उसको दो लख्त करें और वो उसमें किसी हद तक कामयाब हो गए। लेकिन ये भी आप याद रखिए कि उसमें हमारी अंदरूनी कमज़ोरियाँ भी थीं। बाहर के ममालिक तभी फ़ायदा उठाते हैं जब अंदर में कमज़ोरियाँ होती हैं। तो अब भारत में भी बहुत सी इंसर्जेंसीज़ हैं। ख़ालिस्तान का भी आपने ज़िक्र किया, वो भी अपनी जगह एक है। लेकिन हमारा ये मसला नहीं है। हमारे देखें जो बुनियादी हमारा जो इशू है भारत के साथ, वो जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा है और हम चाहते हैं कि वो भी अफ़हाम तफ़हीम के साथ हल हो जाए, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल हो जाए। जहाँ तक हमारी सपोर्ट है जो इंसर्जेंसीज़ हो रही हैं भारत में, इससे हमें क्या लेना देना है। अगर देखिए भारत बेवकूफ़ियाँ करेगा, अपने लोगों को तंग करेगा तो ख़ुद ही नुकसान उठाएगा। हमें इस इसमें इसके बारे में परेशान नहीं होना चाहिए। ना हमारी कोई पॉलिसी है इस इसके कि हमने भारत को अंदर से तोड़ना है, नुकसान कर पहुंचाना है। ऐसा कोई हमारा ना हमारी कोई पॉलिसी है, ना हमारे कोई ऐसे इरादे हैं। मैं समझता हूँ कि हमें अपना फोकस सिर्फ जम्मू और कश्मीर पर रखना चाहिए और उस मसले को हल करने के लिए आगे बढ़ना चाहिए और साथ साथ ये भी देखना चाहिए कि हम अपने अंदर अब अपने इतनी क़ुव्वत पैदा करें, इतनी रेजिलियंस पैदा करें कि दोबारा भारत को कोई ऐसा मौका ना मिले कि वो मशरक़ी पाकिस्तान ख़ाकिम बदहन अल्लाह ताला जो है जो बात मैं कर रहा हूँ ये बस ऐसे ही कर रहा हूँ, लेकिन ये है कि दोबारा ऐसा मौका ना मिले कि पाकिस्तान को दोबारा इस तरह का नुकसान उठाना पड़े। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे लोग भी आहिस्ता आहिस्ता मैच्योर हो रहे हैं, लेकिन अभी हमारे इंस्टीट्यूशंस को बहुत आगे बढ़ना है। इसमें किसी भी कामयाबी नाकामी की बात नहीं है। हमारी पॉलिसी ये नहीं है और हमारी पॉलिसी सिर्फ़ और सिर्फ मैं अभी भी समझता हूँ कि जम्मू और कश्मीर के तन उस वहाँ तक महदूद होनी चाहिए। जहाँ तक भारत के अज़ाइम हैं उनका मुझे मालूम है, आपको ही मालूम है, उनका एक डिफेंसिव ऑफेंस डॉक्ट्रिन भी है। वो पा, पा, पाकिस्तान को अभी तक गैर मुस्तहकम करने की कोशिश करते रहते हैं। लेकिन अगर हम अंदर से मज़बूत हैं, हमने सही हमारी तरजीहात ठीक हैं और हम सही रास्ते पे गामज़न हैं, तो कोई वजह नहीं हमें भारत की जो साजिशें वो कामयाब हों। जब पाकिस्तानी ख़ुद नहीं चाहेगा कि उसके मुल्क को कोई नुकसान पहुंचाए तो दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। बैरूनी ताकतें तभी कामयाब होती हैं जब उनको अंदर से लोग ऐसे मिल जाते हैं, ब्लैक शीप, जो उनके साथ उनके अज़ाइम को आगे ले जाने में उनका साथ देते हैं। तो जो फिफ्थ कॉलम के लोग होते हैं। तो मैं न तो इसके हक़ में हूँ कि हमें भारत में जो इंसर्जेंसीज हो रही हैं उनको फ्यूल करने में कुछ काम करना चाहिए। हमारा फोकस जम्मू और कश्मीर के मुसलमानों, जो जम्मू और कश्मीर का जो तनाज़ा है उस पर हमारा रहना चाहिए, क्योंकि उसका हल हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो यही मेरी गुजारिशात हैं आपसे। तो ये माजी में शायद मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो आप खालिस खालिस्तान वगैरह की बात कर रहे हैं, भारत का भी, भी यही ख्याल है कि शायद हम खालिस्तान की जो मूवमेंट है उसको हम स्टोक करते हैं, उसको फाइनेंस वगैरह करते हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म। आप ये वीडियो यहाँ से छोड़कर जा सकते हैं। आपने सुना अब्दुल बासित को। अब्दुल बासित को शायद आप अच्छी तरह से जानते होंगे। इन्होंने इंडिया में एज अ पाकिस्तान के राजदूत के तौर पर काफ़ी साल काम किया है और ये पाकिस्तान के मीडिया में भी काफ़ी काम कर चुके हैं। तो अब्दुल बासित ने यहाँ पर एक जो इनसे सवाल पूछा गया था किसी पाकिस्तानी ने, उसका जवाब देते हुए जवाब देते हुए उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान क्यों नहीं कोशिश कर रहा भारत को तोड़ने की। भारत ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए। हालांकि ये एक इतना झूठा आदमी, आप इसकी शक्ल पर देख सकते हैं, इसकी शक्ल से झूठ टपकता है। पाकिस्तान तो आप पता है, पाकिस्तान में हर दूसरे तीसरे दिन ये शो होता है कि इंडिया के पचास टुकड़े होंगे। पिछले अब अगर कई लंबे समय से Pakistani media फॉलो कर रहे हैं तो पाकिस्तान के लोग ऐसे दुआ करते हैं जैसे कि मानो कि मतलब ये भगवान, मतलब भगवान कहना तो गलत होगा, पाकिस्तानी भगवान को तो नहीं मानते, ये अपने अल्लाह से रोज़ दुआ करते हैं कि पाकिस्तान के लोग भारत के कई टुकड़े हो जाएं, पचास टुकड़े होंगे, ये वो, ऐसा कुछ लगा ही रहता है। और आपको पता है कि पाकिस्तान की एजेंसी, पाकिस्तान की आर्मी में इतनी दम ही नहीं है, तो अब्दुल बासित ये एक्सेप्ट भी कैसे करे। और इसको पता है कि पाकिस्तान दिन रात प्रयास करता है कि पाकिस्तान कश्मीर को भारत से अलग कर कर पाकिस्तान में जोड़ ले, ऐसा कुछ प्रयास पाकिस्तान कई पिछले कई लंबे समय से करता आ रहा है, आपको ये भी पता होगा। तो दोस्तों ये अब्दुल बासित एक नंबर का झूठा आदमी है। इस तरीके की हरकतें, इस तरीके के झूठे वीडियो बनाने में ये माहिर है। आपको पता है इसने भी कुछ दिन पहले जो पार्टीशन हुआ था उसको लेकर अपना कुछ बताया था कि पार्टीशन अगर ना होता तो क्या होता। वो वीडियो भी मैंने अपने चैनल में अपलोड किया है, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो प्लीज़ चैनल में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। तो आपने देखा इसको किस तरीके से यहाँ पर ये बता रहा है कि पाकिस्तान ने इस तरीके के कोई प्रयास किए ही नहीं। हालांकि ये एक नंबर का झूठा है। आपको भी पता है पाकिस्तान ने जितनी भी सारी जंगें शुरू की हैं, भारत में पहले पाकिस्तान ने अटैक किया है और वो भी कश्मीर लेने के लिए। खालिस्तान मूवमेंट में अभी जिस तरीके से मतलब जो किसान आंदोलन में जो पाकिस्तान खालिस्तान मूवमेंट उठा रहा है, पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि इस तरी इस तरीके से लोगों को भड़काया जाए। आपको पता है पाकिस्तान के लोग जिस तरीके से ट्विटर में ट्रेंड करते हैं खालिस्तान को लेकर, आपने अगर वहाँ का ट्विटर सेक्शन देखा है तो इस तरीके की बातें वहाँ पर होती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं ख़त्म। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें।